Vtech Classes में आपका स्वागत है। मैं वीरेंद्र एक बार फिर से आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ O Level का कोर्स, और इसमें हम लोग वो पढ़ रहे थे Photo Editor, जो यूनिट नंबर एट का जो है लेक्चर नंबर दूसरा, जिसमें हम लोग बेसिकली फ़ोटोशॉप के बारे में पढ़ रहे थे। तो चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। और एक न्यूज़ और देनी है कि एग्ज़ाम की जो है अपडेटेड नोट शीट आ गई है। फिलहाल अभी लॉगिन करने पे वही पुरानी डेट शीट दिखा रहा है, तो परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसका जारी हो गया है कि डेट शीट अपडेट हो गई है। मैंने वीडियो बना के देख लिया है, आप जो है उसको देख सकते हैं। और मैंने वो डेट शीट की लिंक भी डाल दी है, तो आप वहाँ से जो है पीडीएफ फॉर्म में उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आप जैसा भी चाहें तो कर सकते हैं। तो फिलहाल ये है कि आप लोग जो है इसको फटाफट करते रहिए तैयारी इससे, ठीक है। और चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और सब्सक्राइब सभी लोग कर लीजिएगा, क्योंकि अब इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल ही चुकी है। और इसके बाद में जैसे ही सिलेबस ख़त्म होता है उसके बाद में जो है आपका क्वेश्चंस मिलेंगे, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव जो भी हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हम लोग कलर्स से शुरू करने वाले थे, आप लोगों को याद होगा क्योंकि पिछली बार हम लोगों ने कलर्स पे छोड़ा था। तो यहाँ पे फ़ोटोशॉप में एक ऑप्शन आता है कलर चैनल का, ठीक है। कलर चैनल क्या होता है, मान लीजिए कि आपने कोई इमेज को जो है फ़ोटोशॉप से डिज़ाइन कर रहे थे। अब फ़ोटोशॉप से इमेज डिज़ाइन करने के बाद में क्या करना है आपको कि उसमें कलर चेंज करना है, ठीक है। तो अब कलर चेंज करने के लिए क्या होगा, आपके पास में या तो कलर्स होने चाहिए जो आप चाह रहे हैं, या फिर यहाँ पे एक कलर चैनल आप बना लीजिए, ठीक है। तो आर बी जी का होता है जनरली कलर चैनल, और उसमें एक नया ऑप्शन मिल रहा है आपको, उसमें जो होता है ब्लू। आर बी जी का आप लोगों को पता होगा, ठीक है, रेड ब्लू ग्रीन या रेड ग्रीन ब्लू जैसे भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इसका यूज़ करते हैं। देख लेते हैं कि लिखा क्या हुआ है कि the colour channel palette will be will let you look at the specific colour that make up your pictures, ठीक है। If you are in RGB mode, you will get red, green and blue. These color channels will differ if you are not in a different color space, ठीक है। तो कह रहे कि अगर आर जी बी आप यूज़ कर रहे हैं तो आपको तीन चैनल मिलते हैं। इसके बाद में आपको अगर मान लीजिए कोई दूसरे स्पेसिफिक कलर यूज़ करने हैं तो वहाँ पे आपको सी एम वाई के और एल लैब, ठीक है, लैब मतलब एल ए बी, इन दोनों का यूज़ कर सकते हैं। When you choose a specific colour you will notice you will be shown your image in different versions of black and white, ठीक है। मान लीजिए कि आपने वहाँ से कलर नहीं चूज़ किया तो, या फिर आपने दूसरे कलर से यूज़ कर लीजिए, ठीक है, तो आपको क्या दिखेगी, जो इमेज दिखेगी वो क्या होगी, ब्लैक एंड वाइट होगी। This is because each colour channel is simply a monochromatic image representing that the light in each channel, ठीक है। मोनोक्रोमैटिक रिप्रेजेंट करता है ये इमेजेस को, तो इस वजह से जो है ये हर चैनल्स में अपने अपने क्या करता है कि लाइट्स देता है, जिसकी वजह से जो है आप जैसे अगर बात करें तो आपने जो है रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन पढ़ा होगा, ठीक है, लाइट्स में अगर जो साइंस के स्टूडेंट है तो वहाँ से ये लोग ये बात को अच्छे से समझ सकते हैं कि जो आपका लाइट होता है, जो भी लाइट आपका रिफ्लेक्ट करके जाती है वही वही कलर जो है हमको दिखता है। तो यहाँ भी यही होता है कि अगर जिस भी पर्टिकुलर कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा होगा फोटो वो आपको दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर लिखा हुआ है कि that is the red channel is just look at the red light in your photo, ठीक है। अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कौन सी जो है लाइट रिफ्लेक्ट कर रही है और उस कलर का आपको वो फोटो दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि रेड चैनल क्या होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं क्या है। Switching between these different channels in useful to making color channel specific touch-ups. Touch-ups मतलब क्या होता है कि लास्ट में लगभग जब आप फाइनलाइज कर रहे होते हैं किसी पिक्चर्स को तो वहाँ पे टचअप्स बोला जाता है कि बस लास्ट टचअप देना है। तो उस समय ये सारी चीज़ें यूज होती है। ओवरऑल Contrast इनका enhancement and also converting your photo to black and white into a compelling way, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या होता है कि जब आप फाइनल टचअप दे रहे होते हैं तो आप उस वीडियो के Contrast को, मतलब कि जो Brightness होती है और Contrast होता है कलर का, ठीक है, उसको आप लोग फाइनल टचअप देते हैं या फिर आप उसको ब्लैक एंड वाइट से जो है कंप्लीट वे में उसको कन्वर्ट करते हैं। This will be discuss a greater detail later. लेते हम लोग अभी जो है पढ़ेंगे इसके बारे में आगे, ठीक है। तो देख लेते हैं। तो ये आपको दिख रहा होगा चैनल है, ठीक है। या ये देखिए आर है, रेड होता है, जी से ब्लू ग्रीन होता है और बी से ब्लू होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आप जो है एडजस्ट कर सकते हैं। आजकल जो है Photo Editor बहुत सारे स्मार्टफोन्स में भी अवेलेबल, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ऐप होते हैं, तो आप लोग कई बार उसको यूज़ करते हैं। तो ये तरीके से आप सेम यही पैटर्न होता है यूज़ करने का, तो आप भी जो है जैसे चाहें उसको यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा आइडिया होगा, ठीक है, और जिसको आइडिया नहीं है वो वीडियो को देख के समझ सकता है, ठीक है। अब कलर पिकर क्या होता है? कलर पिकर मतलब ये होता है कि आप कलर कोई पिक कर सकते हैं। एक आपकी जो है ये इस तरीके की छोटी सी विंडो, पॉपअप विंडो ओपन हो जाती है, तो आप यहाँ से जिस टाइप का चाहे, जितना भी आ, मतलब कि लाइट या जितना भी डार्क कलर चाहे या जिस तरीके से कॉम्बिनेशन चाहे लाइट्स का, कलर्स का, उस तरीके से आप जो है इसको कर सकते हैं। तो यहाँ से आप ये कलर पिकर होता है तो आप समझ सकते हैं। और इससे क्या होता है कि आप जो है बैकग्राउंड या फोरग्राउंड दोनों का कलर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो था ये कलर पिकर, इसके बारे में ज़्यादा कुछ दिया नहीं है। आगे देख लेते हैं कलर स्विचेस। तो इसमें क्या होता है, the colour switches platted to a set of pre defined colours you can quickly choose from, you can load the several other pre made swatch collection और क्रिएट your own to, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि मान लीजिए आपके पास जो कलर बाय डिफ़ॉल्ट दिख रहे हैं वहाँ से आप ले सकते हैं, अदरवाइज क्या कर सकते हैं आप जो है इन डिफरेंट डिफरेंट कलर्स को चूज करके अपना एक कलर बना सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं कलर स्विचेस में। तो आगे देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पे देखिए ये हिस्ट्री होते हैं इसकी, कलर की हिस्ट्री, मतलब कि आपने कितनी बार जो है इसको यूज़ किया। तो ये आपके जो है प्रीवियस के 50 रिकॉर्ड्स जो है स्टोर करके रखती है। इससे पहले जो हमने इससे पहले वाला वीडियो बताया था वहाँ पे जो हमने Layers के बारे में बताई थी, तो वहाँ पे वो भी Layers जो है कम से कम 15 Layers वो अपने पास स्टोर करके रखती है। वैसे ये भी कलर की हिस्ट्री क्या होती है 50 स्टोर करके रखती है। तो ये आप लोग याद रखिएगा या नोट करना हो तो नोट कर लीजिए। The history palette lets you go back into time to undo any previous alterations. The standard undo, एक मिनट, हाँ, undoing, uh, sorry, the standard undo command in edit menu will simply toggle between undoing and redoing the latest action performed on your image. The history panel is where you can go back much further, 15 action by default. तो ये 15 एक्शंस आपके जो है बाय डिफ़ॉल्ट स्टोर करके रखता है। इसका मतलब क्या है, मान लीजिए आपने कोई कलर दिया और उस कलर को जो है आपने कर दिया, करने के बाद में उसको इमेज पे अप्लाई कर दिया, अप्लाई करने के बाद में फिर आपने किया नया कलर चूज़ किया या फिर नई तरीके से आपने उसकी एडिटिंग की, एडिटिंग करने के बाद फिर लास्ट में जब पिक्चर्स कंप्लीट हो गई, फिर आपने देखा कि ये कलर जो है नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे हम डिफरेंट कलर्स चूज़ कर सकते हैं या डिफरेंट स्टाइल ले सकते हैं। तो उस समय क्या होता है कि उस समय जो है आप अपने हिस्ट्री में जाकर के, कलर की हिस्ट्री में जाकर के आप वहाँ से उस चीज़ को सुधार सकते हैं और अगर चाहें तो जो जिस जगह पे भी आपको कलर चेंज करना है वहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तो था हिस्ट्री इसकी। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। आगे हम लोग देखेंगे टेक्स्ट। ये टेक्स्ट देख रहे हैं और जैसे कि सीधी सी बात है, हम लोग कोई भी इमेज लिखेंगे बनाएंगे तो उसमें जो है हम लोगों को टेक्स्ट देना होता है, तो टेक्स्ट देंगे या कुछ भी है, तो इस तरीके से टेक्स्ट के लिए हम लोग पर्टिकुलर किसी न किसी प्लेटेड प्लेट को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, तो देखते हैं कि इसमें क्या दिया हुआ है। The text palette and the graph palette below it. You will make all sort of adjustment to any text you can create with the type tool. These options are very similar to what you will find in a word processing, but you can also specify things like character with spacing, which are more useful in design. ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है कि आपको मान लीजिए कि डिजाइनिंग में कुछ करना है तो आप वहाँ से डिजाइन कर सकते हो और उसमें जो भी डिजाइन देने के बाद अगर कुछ लिखना हो तो आप लिख सकते हो। लिखने के बाद में अगर मान लीजिए आपको कुछ चेंज करना है, कलर्स, टेक्स्ट के कलर्स में कुछ चेंज करना है तो आप वहाँ से कर सकते हो। तो इसका बेसिकली ये पर्पस होता है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसमें हम लोग मेनूज पढ़ेंगे और मेनूज में देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फिल्टर्स हमारे पास होते हैं, बेसिकली कलर्स को लेकर के या फिर और भी कई सारी चीज़ें होती हैं। तो इस मेनूज में हम लोग देखेंगे कि क्या क्या चीज़ हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दे रखे हैं, तो आप इसको देख लीजिएगा और यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं। ठीक है, तो मेन्यूज में हम लोग देखेंगे, ठीक है। Most of what you will find in Photoshop menus can be found using a previously discussed tools note sheet. We are going to take quick look at some notable items in each menu. तो इसके बारे में जो भी मेनूज हैं ये आपने कहा आप लोग देख लीजिए, इसके बारे में हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आपको प्रीवियस वीडियो में बताया। यहाँ पे इसलिए इसको ले लिया था कि आप लोग एक बार देख के जो है समझ सकें कि कौन सी चीज़ कहाँ से आती है, क्योंकि देखिए सेलेक्ट के बाद फिल्टर्स आता है, फिल्टर्स में आपको कई सारी चीज़ें आपको दिख रही होंगी, ठीक है। तो हमने इसीलिए यहाँ पे नीचे लिख दिया है कि आपको प्रीवियस वीडियो में बताया जा चुका है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से कर सकते हैं इजीली, कोई दिक्कत हो तो कमेंट में पूछेगा, ठीक है। आगे बढ़ें और फाइल्स के बारे में देखेंगे जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी सॉफ्टवेयर का। तो फाइल्स क्या होते हैं? File as usual handles opening, saving and closing operation toward the end of the lesson you will about differentiation namely and save for web. तो अगर हम लोग इसमें देखें तो कोई भी फाइल होता है वो सेव करने के लिए, ओपन करने के लिए और क्लोज ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए होता है। सीधी सी बात है, अगर मान लो आपने कोई फाइल ओपन की किसी भी चीज़ की, फोटोशॉप हो या टेक्स्ट की फाइल हो, तो आप क्या करोगे, फाइल ओपन करोगे, उसमें कुछ राइट करोगे, राइट करने के बाद आप उसमें अगर मान लीजिए कुछ गलत है तो एडिट करोगे, उसके बाद सेव कर लोगे, सेव एज कर लोगे, डिफरेंट फॉर्मेट में आप सेव कर सकते हो जैसा आपको नीड हो। तो यही सारी फाइल्स होती हैं। एडिट में भी वही होता है कि कट कॉपी पेस्ट कर सकते हो और ट्रांसफॉर्म लेयर कर सकते हो और या कलर को चेंज कर सकते हो। तो ये एडिटिंग का काम होता है, ठीक है। इमेज, इमेज में क्या होता है, image brings you canvas and image adjusting including restrictive effect that you will also find the your adjustment palette, ठीक है। Open this menu design to affect the image and whole all the many adjustment the applied only a single layer. कहने का मतलब क्या है, अगर इमेज में क्या चेंज करना है, मान लीजिए इमेज है आपको, आप में कोई देखा और इसमें कहा कि ये चीज़ें की जा सकती हैं इसमें, मान लीजिए कोई डिफरेंट डिफरेंट का इमेज है और उसमें आप एक इमेज को बैकग्राउंड में लगाना चाहते हो, एक इमेज को फोरग्राउंड में लगाना चाहते हो, तो आप वहाँ से इमेज चेंज कर सकते हो, उसकी Layers में चेंजेस कर सकते हो, उसकी डिजाइन्स को थोड़ा सा चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आप अपने हिसाब से एडजस्टमेंट कर सकते हो। यही क्या होता है, इमेज होता है। लेयर में, लेयर आपको पता है कि जो फोटोशॉप होता है वो जो है Layers पे ही काम करता है। कई बार ये चीज़ आपको बता चुके हैं और 50 Layers को ये एडिटिंग टाइम में ही अपने अंदर स्टोर करके रख सकता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता है, ठीक है। तो चलिए इसमें Layers में देख लेते हैं। Layer lets you all things you can do in layer and palette with a few more options. This menu is also lets you create adjustment layer in the and smart object, a group of layer treated as a single object, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप लेयर को, मतलब कि मान लीजिए कि बहुत सारी इमेजेस में मतलब बहुत सारे Layers में आपने बार बार क्या किया, इंप्लीमेंट किया, चेंजेस किए, एडिटिंग की। उसके बाद में क्या करना है कि अब सभी सारी इमेजेस को, सारी Layers को एक साथ अगर आप परफॉर्म कर रहे हो तो क्या करता है, सारी इमेज को एक सिंगल ऑब्जेक्ट के की तरह सॉफ्टवेयर क्या करता है, हैंडल करता है और उसके बाद में क्या करता है, उस पर ऑपरेशन परफॉर्म कर देता है, ठीक है। सेलेक्ट में क्या होता है कि आप मान लीजिए किसी चीज़ को सेलेक्ट कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया होगा, एक पिक्चर्स ले ली और पिक्चर्स में एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया होता है तो वो सिलेक्शन का वर्क करता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अब फिल्टर क्या होता है, फिल्टर हम लोग देख लेते हैं। फिल्टर में वही चेंज करना होता है या किसी भी चीज़ को डिफरेंट डिफरेंट टाइप से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। Filter brings up with built in and installed third party Photoshop filters that can blur, sharpen, distort and alter your image और Layers ऑफ इमेज। इमेज का मतलब होता है या तो इमेज या इमेज ऑफ लेयर, ठीक है। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें होती हैं different of unique way. The best way to acquainted with these filters is tried all of them. तो सीधी सी बात है कि अगर आपको कोई फिल्टर लगाना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। जिस तरीके से भी पिक्चर्स को आप चेंज करना चाहें, जिस तरीके से एडिट करना चाहें उस तरीके से कर सकते हैं। एनालिसिस, एनालिसिस में हम लोग देखते हैं कि, कि क्या एनालिसिस करनी है इसमें, ठीक है। मेजरमेंट देखते हैं टूल्स का के हिसाब से। तो analysis provide you with the measurement tools, ठीक है। मेजरमेंट टूल्स प्रोवाइड करती है। There will be items when you need them to make accurate alternate to your image. We will not be covering anything minimum basic lesson, ठीक है। तो फिर ये सारी चीज़ें हैं एनालिसिस में, आप ये पिक्चर्स का मेजरमेंट कर सकते हो और भी कई सारे ऑप्शंस होते हैं उसमें। व्यू, व्यू में आप फोटोशॉप देख रहे हो तो उसमें जो इमेज होगी उसमें आप जो है आपको किस तरीके से देखना है, उसके कॉर्नर्स कैसे हैं इमेज के, एजेस क्या हैं उसकी, ठीक है। और कैनवस में ग्रिड फॉर्म में किस तरीके से दिखेगा या इस तरीके से आप देख सकते हैं विजुअल होगा या क्या होगा। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो आपको लुक्स दिखते हैं वो व्यू में आप देख सकते हो, ठीक है। विंडो की बात करें तो विंडो क्या है कि आप जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की विंडोज शो होती हैं, देख लेते हैं। Windows let you hide and show a certain windows of platter. You can also arrange the photos of windows and platter however you want to save them in a window preset. तो कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए आप किसी भी इमेज पे वर्क कर रहे हैं, वर्क करने के बाद में आप उसमें से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के प्लेटर्स आप एट अ टाइम उनको जो है यूज़ करके उसको हाइड कर सकते हैं। मान लीजिए कि कई सारी विंडोज़ ओपन है तो एट अ टाइम जो है आप एक काम ही करेंगे ना तो बाकी सारी अदर विंडोज़ को आपने हाइड कर दिया और जिस विंडो को आप करंटली एक्टिव रखेंगे उस पर आप वर्क परफॉर्म कर रहे होंगे उससे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इसमें हम लोग ने ये देखा। अब क्या देखना हम लोगों को, basic of Photoshop, colour correction, touchup and enhancement. Touchup का मतलब होता है फाइनल करना, इन्हेंसमेंट का मतलब होता है किसी चीज़ को निखारना, ठीक है, अंतिम रूप देना, ठीक है, निखार के। तो कलर करेक्शन में देखते हैं, मान लीजिए आपने कि कुछ दिया, कुछ एडिट कलर्स में कुछ भी आपने बना दिया और उस कलर को बाद में ये चाह रहे हैं कि ये कलर थोड़ा सा डल लग रहा है या थोड़ा सा सही नहीं है, तो आप उसको जो है चेंज करना चाह रहे हैं, मेन बात ये। तो इसमें हम लोग कलर करेक्शन का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो कलर करेक्शन के ऑप्शन का जो टूल होता है वो उस तरीके से आपको दिखता है यहाँ से, ठीक है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इस वजह से हमने कि आपको देखने में सुविधा ना हो समझने में कि कौन सा कलर का टूल से किस तरीके से दिखता है फोटोशॉप में। तो ये सारी चीज़ें हैं। तरीके से हमने जो है इसको अरेंज किया है कि आप लोगों को ईजिली समझ में आ सके। अगर आपको प्रैक्टिकली ये सारी चीज़ें देखनी है तो आप हमसे बोल दिएगा, तो हम इस पे जो है कि फुल्ली प्रैक्टिकली वीडियो बना देंगे, ठीक है। पहले अभी हम लोग थ्योरी देख लेते हैं क्योंकि डेट शीट आ गई है तो इस पर वर्क परफॉर्म करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो देखते हैं colour correction is the lot of easier to you think. Colour correction करना बहुत ही ईजी है, जितना आप सोच सकते हो उससे भी ज़्यादा आसान है। You just need know to work colour is a complementary and you can those channel to out much is another colour, ठीक है। You also need to able spot where colour the most prominent. मान लीजिए आप कोई कोई भी चीज़ इमेज है, कोई भी इमेज में आप चेंज कर रहे हैं कलर का डिफरेंट डिफरेंट कलर यूज़ कर रहे हैं, उसके बाद में एट अ टाइम दूसरे जब फाइनल हो जाती है तो फिर देखने के बाद लगता है यार ऐसा नहीं, ये इमेज होनी चाहिए थी, तो इमेज में ये कलर होना चाहिए था। तो आप क्या कर सकते हैं कि उस इमेज को जो है वहाँ पे आप एग्जैक्ट कलर उस कलर को चेंज करके दूसरा कलर रख सकते हैं। मान लीजिए कि इसमें एक हमने एग्जांपल लिया, when you read denominating the light area in the photo blue is denominating in a dark area. मतलब कि आपका जो एक फोटो है, फोटो में क्या कर रहे हैं कि दो तरीके के कलर हैं, एक नीला है और एक लाल है, ठीक है। और जो आपका ब्लू कलर है वो डार्क के लिए है और जो है लाल कलर है वो क्या है आपका लाइट के लिए। If you simple apply to the filter in the entire photo, अगर आपने पूरे फोटो पे जो है एक फिल्टर अप्लाई कर दिया तो यू है and in the with more natural highlight which you want. तो इस तरीके से आपको क्या होगा कि नेचुरल हाईलाइट हो जाएगा जैसा कि आप चाहते हैं। But a photo look like a cool because the shadow is overly saturated with blue colour. तो इस पे जो ये इमेज उभर के आएगी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी। क्यों ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जो आपकी शैडो बनेगी वो ब्लू कलर की बनेगी, जो कि जिसका हिस्सा जो है डार्क होगा, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं और कलर की करेक्शन करके आप जो है किसी भी पिक्चर्स को जो है काफ़ी ज़्यादा डोमिनेटिंग बना सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं इसमें कलर्स, ठीक है। आगे हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं अब कलर बैलेंस का होता है, क्योंकि बिना कलर बैलेंस के तो फिर सब बेकार होगा। यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक छोटी सी कलर की विंडो ओपन है, ठीक है। यहाँ से ही कलर बैलेंसिंग की जाती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सयान दे रखा है, रेड दे रखा है, मजेंटा, ग्रीन और येलो, ब्लू दे रखा है। आप यहाँ से भी देख सकते हैं। तो यहाँ से कलर बैलेंसिंग का वर्क होता है। देखते हैं कलर बैलेंसिंग होती क्या है।
तो colour balance is not a very flexible tool, but sometimes you just need a minor adjustment to colour and you can use colour balance to apply them quickly. हालांकि ये कलर बैलेंसिंग करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, लेकिन फिर भी जो है अगर आपको लगता है कि, अ, कलर के साथ में कुछ चेंजेस करने चाहिए, कुछ छोटे-छोटे एडजस्टमेंट करने चाहिए, तो आप उसको जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बहुत ही आसानी से कर सकते हो और उससे जो है आप अपने फ़ोटोज़ को, अपने पिक्चर्स को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक दे सकते हो। In the, uh, brightest part of the your photo you just little bit to read red, sometime let the common with photos taken a light, uh, low light, you can just select the highlight ratio button and then move the slider towards cyan and blue a bit until you start to see colors look a bit more balanced in and natural. You can also use color balance to create a some interesting color effect and the emphasize different color in the shadow, m-, midtones and highlights. कहने का मतलब क्या है कि ये जो इमेज आप देख पा रहे हैं या ये छोटी सी विंडो है, इस छोटी सी विंडो में क्या होगा कि अगर लेफ्ट साइड जाएंगे तो ये क्या होगा कि आपका, आ, क्या बोलते हैं कि सॉरी राइट साइड में आप जाएंगे तो ये, अ, डार्क में जाएंगे और इधर जाएंगे तो लेफ्ट में जाएंगे तो, अ, आप लाइट में जाएंगे। तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, इस चीज़ को पकड़ के इस, जो है लेफ्ट राइट में जैसे जिधर भी मूव करेंगे उस हिसाब से जो है आप अपने अकॉर्डिंग कलर को बैलेंस कर सकते हैं और बैलेंस करने के बाद में ओके कर देंगे तो आपका वो चीज़ अप्लाई हो जाएगा। अगर ओके करने से पहले आपने प्रीव्यू देख लिया तो वो सारी प्रीव्यू आपको दिख जाएगा कि इमेज पे जिस जो आपने कलर अप्लाई किया है कॉम्बिनेशन करके कलर को बैलेंस करके वो अप्लाई करने के बाद में इमेज कैसी होगी, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं। ठीक है, वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि जो है आप इसका अगर लेफ्ट राइट करते हैं तो आप एक बार लाइट कर लेंगे, एक बार डार्क कर लेंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी। अब लेवल देखते हैं। ये देखिए लेवल की एक छोटी सी विंडो है, आप यहाँ पे आरजीबी का भी ऑप्शन होता है। ठीक है, तो इस तरीके से, अ, ये आप जो छोटी सी विंडो है इसको देख लीजिए। ठीक है, यहाँ देखिए यहाँ से जीरो से शुरू हो रहा है और यहाँ 255 तक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं यहाँ पे। तो हम लोग देखेंगे लेवल्स करता क्या है हमारा basically work. Levels is a like curve, you have three main slider, तीन मेन स्लाइडर होते हैं आपके, कौन कौन से अभी देखते हैं। तो the left you have the shadow slider, moving it on the right and will increase the intensity of the shadow. On the right uh, you have highlight slider, moving it on the left will increase the intensity and the height lighted to your photos. कहने का मतलब क्या है कि इसमें जो है आपके पास तीन ऑप्शंस होते हैं और उसके बाद में अगर मान लीजिए आपने किसी चीज़ को चुन लिया है, ठीक है, या आप यहाँ पे तीन ऑप्शंस देख रहे होंगे, ये सारी चीज़ें, ठीक है, आपने किसी चीज़ को चुना है किसी कलर के लिए, अगर आप उसको जो है जो आपके हाईलाइटेड स्लाइडर है उनमें से किसी एक स्लाइडर को चूज कर लिया, उसके बाद आप उसको मूव कर रहे हैं, तो अगर लेफ्ट साइड में आप मूव कराएंगे, ठीक है, तो क्या होगा कि वहाँ पे जो है इंटेंसिटी इंक्रीज करेगी आपकी और जो आपका फ़ोटो का कलर होगा वो लाइट वो हाईलाइट होगा। अगर मान लीजिए बीच में आपने रखा है तो उसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे, एज it is रहेगा, ठीक है। और अगर आपने लेफ्ट साइड में रखा है तो वो क्या करेगा कि Brightness को इंक्रीज करेगा, ठीक है।
और उसके बाद में वो डार्क मोड में चला जाएगा। तो इस तरीके से इस, ये चीज़ को यूज़ किया जाता है। The slider mainly affected contrast, ठीक है। तो अगर मान लीजिए आप जो है लेफ्ट साइड में यूज़ करेंगे तो ब्राइट हो जाएगा, राइट साइड में करेंगे तो आप Contrast की तरफ बढ़ जाएंगे। तो इस तरीके से होता है। The, the slider under output level effect slider towards to black will darken them, ठीक है। तो आप यहाँ से ब्लैक कर सकते हैं या फिर ज़्यादा से ज़्यादा उसको डार्क कर सकते हैं, जैसा आपको सही लगे, ठीक है। उसके बाद में आगे देख लेते हैं। By default level applies any of these changes the entire photo, you can select specify colour channel and dye itself. तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि जिस जैसे भी चाहें, जिस तरीके से चाहें आप अपने फ़ोटो को जो है कलर्स कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कर्व। कर्व ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और यहाँ से भी आप जो है कर्व से जो है बेसिकली जो होता है आप फोटोज में जो है Brightness और Contrast बढ़ाने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये इसका इम्पोर्टेंट ज़्यादा होता है। अगर आपने कभी ए, क्या बोलते हैं फोटोग्राफर की दुकान पे और उसको जो है फोटोग्राफर को फ़ोटो बनाते हुए देखा हो, ठीक है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो में अक्सर होता है कि जो जैसे आपने कहा कि तुरंत दो मिनट वाली फ़ोटो खिंचाइए तो क्या होता है कि वो तुरंत जो है फ़ोटोशॉप से क्रिएट करके देता है, ठीक है। तो ये इसी टूल का यूज करता है और इसी टूल के हिसाब से जो है आपको जैसा भी कलर देना होता है, गोरा करना होता है या फिर जो काला करना होता है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। गोरा काला इसी से होता है। तो खैर ये तो मैंने मजाक किया, कहने का मतलब ब्राइट और Contrast यहीं से बढ़ाता है, ठीक है। तो ये आप कर्व का ही यूज होता है। इसमें लिखा भी है कभी definitely to best colour correction tools you got in Photoshop. तो ये सबसे बढ़िया टूल्स है फोटोशॉप में। It's powerful, versatile and very easy to control once you get having of it. अगर आपके पास में ये टूल है तो फिर आपको और किसी कलर कॉम्बिनेशन को के टूल्स की ज़रूरत नहीं होती है और ये काफ़ी जल्दी एडजस्ट हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा वर्सेटाइल है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप का, और ये काफ़ी चीज़ें कर सकता है। You can just adjust the entire image, just specify channel, just like you can in a level. To make a point of the curve you just click anywhere to the line and drag the particular direction. If you pull toward up the left corner you will, uh, brighten brightness thing up, and, uh, if you will pull down, uh, toward the bottom right corner you will darken things. कहने का मतलब क्या है, ये जो आपको लाइन दिख रही होगी, एक मिनट मैं दिखा देता हूँ आपको, ज़्यादा नीचे हो गया। हम्म, ये वाली जो लाइन दिख रही होगी, आप अगर इसको पकड़ के नीचे करेंगे तो ये डार्क हो जाएगा, ऊपर करेंगे तो ये लाइट हो जाएगा। तो इस तरीके से कलर का करेक्शन आप यहाँ से कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा केवल लाइन पे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें होती हैं। In the middle line the curve respect to the mid stone, तो बीच में रखेंगे तो एज इट इज रहेगा, मतलब कि अपने ओरिजिनल फॉर्म में रहेगा। The bottom of line touching the bottom left corner respect to the shadows and would you have touch with respect in the in the highlights. तो इस तरीके से आप इसको जो है हाईलाइट वगैरह कर सकते हैं कलर के, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा, इसमें कुछ है नहीं, ये सारा प्रैक्टिकली वर्क है, बहुत ईजी है, ठीक है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। Photo stitching and enhancing, photo को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करना, ठीक है, या फिर काफ़ी ज़्यादा उसको सुंदर दिखाना, तो यहाँ से भी जो है आप काम कर सकते हैं। तो इसमें देख लेते हैं क्या है। Basing photo retouching and enhancing is a very easy to very effective and done with a right level of subtlety. तो कहने का मतलब क्या है कि ये जो होता है फोटो को इन्हेंस करना या जो है रिटचिंग देना, तो ये काफ़ी ज़्यादा इजी होता है, इफेक्टिव होता है। और रीज़न ये होता है कि अगर मान लीजिए आप फ़ोटोशॉप पे फ़ोटो में कुछ काम कर रहे हैं तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला होता है, ठीक है। We are going to take a look some operation correction problem in your photos like cuts on a face, dry skin, dust from the lens etcetera. मान लीजिए किसी ह्यूमन की फ़ोटो, किसी आदमी की फ़ोटो है, आप उसमें एडिट करना चाहते हैं, तो आजकल तो बहुत सारे ऐप आ गए हैं जो कि मोबाइल में यूज होते हैं। फिर भी उसके बाद में अगर हम लोग बात करें स्पेसिफिक फ़ोटोशॉप की, तो फ़ोटोशॉप में जो है आपको मान लीजिए किसी के फेस को कलर करना है, ठीक है, किसी की ड्राई स्किन है जो भी है, या लेंस है, जो भी जिस तरीके को भी आप यूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है, इनहेंस कर सकते हैं, उसकी क्वालिटी को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। टचअप क्या होता है? टच टचअप से ये होता है जब आप किसी चीज़ को फाइनल टच दे रहे होते हैं, मतलब कि अंतिम श्रेणी में, अंतिम पाय, पे पायदान पे होता है, ठीक है, तो उसको टचअप बोलते हैं। इससे क्या होता है, most of touchups you are going to want to perform can be accomplished with a healing brush और cloning of cloning stamp. You are just trying to just make a person look their best. तो कहने का मतलब क्या होता है कि यहाँ से जो आप करेंगे, ठीक है, या आप ब्रश से मान लीजिए कहीं पे कलर छूटा है या कहीं पे आप कलर ज़्यादा डार्क करना चाह रहे हैं या फिर जो है लाइट करना चाह रहे हैं, तो आप उस ब्रश का यूज़ करके फाइनली उस पिक्चर्स को लास्ट टाइम में एंड मोमेंट पे आप उसको जो है फाइनल टचअप दे रहे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। आगे देख लेते हैं हम लोग हीलिंग ब्रश रजिस्टर। तो ये हीलिंग ब्रश रजिस्टर का मतलब होता है कि ये एक ऐसा टूल्स होता है जिसके हेल्प से जो है हम लोग क्या करते हैं कि मान लीजिए कहीं कहीं पे आपका कलर छूटा हुआ है, काम वही करता है, कहीं पे कलर छूटा होता है, ये आपको फाइनल टच के लिए आ, काम आता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हम लोग इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आप इसको देख लीजिएगा, इसमें कुछ ज़्यादा खास नहीं है, ये बातें हमने पहले अदर टूल्स में बहुत सारे ऐसे टूल्स होते हैं जिनके बारे में हमने पहले बता दिया, लेकिन फिर भी यहाँ पे कुछ टूल्स हमने दिए हुए हैं जो कि बेसिकली यूज़ होते हैं, कभी-कभी यूज़ हो जाते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। The sponge tools can help you easily destructive a particular area if you are removing blemish and wash to alternative the spot healing brush sometimes be a little easier to use than regular healing brush, ठीक है। इसमें लास्ट में लिखा है you can find by clicking and holding down the healing brush in tool bar.
It doesn't require you to set a source point. One last option is using content aware fill, which is new features in Photoshop CS5. To use it, what you want to remove needs to be in a background layer. Select the part you want to remove with a marquee or lasso tool and press delete. You should be presented with a dialog box asking you what do you want. कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए आपने इस एक फ़ोटो ली, फ़ोटो में कुछ स्पेसिफिक टाइप के इफेक्ट डालना चाहते हैं, जैसे कोहरा हो गया आपका, धुंधलापन हो गया या बादल का सेट देना चाहते हैं, तो आप इन सब चीज़ों का स्पॉन्ग Tools का यूज करके कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक काफ़ी अच्छा अल्टरनेट ऑप्शन हो जाता है। इसमें आपको क्या करता है कि करना होता है कि आपने स्पॉन्ग Tools को सेलेक्ट किया, ठीक है, या फिर ऊपर दिख रहा होगा सबसे ऊपर जो सिलेक्टेड है स्पॉट हीलिंग ब्रश Tools, आपने इसको लिया और इसको लेने के बाद में आपको जहाँ भी जो भी चेंज करना है इसके हिसाब से आपने कर दिया, ठीक है। और करने के बाद में आपने जो इमेज थी उसको जो है फिल कर दिया। फिल करने के बाद में जो है आप उसको यूज़ कर लीजिए, या फिर मान लीजिए कि आपको उस इमेज का बैकग्राउंड चेंज करना तो बैकग्राउंड में आप किसी भी नए चीज़ को जो है कट करके लगाया और कट करके लगाने के बाद में उस बैकग्राउंड को जो है थोड़ा सा फाइनल टचअप दे दिया। तो इस तरीके के सारे फीचर्स जो है आपके फोटोशॉप सी एस फाइव में अवेलेबल है, ठीक है। और मार्क्यू और लॉसो के बारे में हम पहले बता चुके हैं। अगर मान लीजिए मार्क्यू और लॉसो करते हैं, उसके बाद में करने के बाद में उस पर्टिकुलर एरिया को आप जो है सेलेक्ट करके आप स्टेबल कर देते हैं और सेव करने के लिए जाते हैं या फिर डायरेक्टली कट करने के लिए जाते हैं, तो लास्ट में आपको ऑप्शन पूछता है you are save this content और नॉट या you are save this file और नॉट। तो इस तरीके की चीज़ें आपको ये डायलॉग बॉक्स में आपको दिखती हैं और आप जैसा यस और नो करते हैं उस तरीके से ऑपरेशन परफॉर्म हो जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी। इन्हेंसिंग द पोर्ट्रेट, ठीक है, पोर्ट्रेट इमेज काफ़ी अच्छी मानी जाती है, तो आप उसकी जो क्वालिटी को कैसे इन्हेंस कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, उसके बारे में हम लोग यहाँ पे देखेंगे, थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं using a couple of mirror enhancement you can make a portrait look significantly better than the original photograph. Everything we are going to discuss here designed to bring out the best in image in a person you are working on at not necessarily look better than the actually do. कहने का मतलब क्या है कि अगर मान लीजिए आप कपल ऑफ इमेजेस मिरर के एनहांसमेंट की बात करें, ठीक है, अगर उनकी क्वालिटी को बढ़ाने की बात करें तो आपको जो है एक प्रॉपर लुक मिलेगा, ठीक है। और वो क्या होगा, वो सिग्निफिकेंटली जो ओरिजिनल पिक्चर्स होगी उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है।
अगर इसमें बात करें हम लोग कि we are going to discuss है, तो अगर हम लोग इसमें डिस्कस करें तो क्या होगा कि जो इमेज होगी, एक्चुअल में जो इमेज होगी उसके लुक को और कितना अच्छा और किस तरीके से करना है वो हम लोग यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। The idea to just bring a best subject is not perform anything that untrue untrue to their appearance is to just drawing the unrealistic. कहने का मतलब क्या है कि एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो देखने में तो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, लेकिन अगर आप उसकी बात करें तो देखेंगे कि ये जो इमेज होती है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, ठीक है, रियल। तो अगर मान लीजिए एक सीधा सा एग्जांपल ले लें तो आप अपने फ़ोटो ब्यूटी प्लस से खींचे और अपने जो है फ़ोटो आधार कार्ड में देख लीजिए, ठीक है। <laughs> तो दोनों का ऐसा होता है कि अगर ये एग्जांपल मैंने इसलिए लिया है कि आप लोगों को काफ़ी अच्छे से समझ में आया, ठीक है। तो दोनों चीज़ों में ऑब्जेक्ट एक ही होता है और ऑब्जेक्ट में ब्यूटी प्लस से खींची गई फ़ोटो और जो आपके आधार कार्ड में लगी हुई फ़ोटो होते हैं उनके इन्हेंसमेंट को आप देख सकते हैं। जो ब्यूटी प्लस में खींची गई फ़ोटो होती है वो इन्हेंसमेंट उसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। रियल में वो पर्सन दोनों टाइप का नहीं होता है, ठीक है। ना तो जो आधार कार्ड में फ़ोटो लग के आती है वैसा दिखता है, ना तो जो ब्यूटी प्लस से होती है वैसा दिखता है। तो खैर ये सारे एक एग्जांपल था छोटा सा जो कि आपको याद रखे रखने के लिए काफ़ी था, ये रियल लाइफ से रिलेटेड था। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। तो चले आगे बढ़े, कलर चैनलिंग। तो कलर चैनलिंग के बारे में हमने पहले ही बता दिया है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये आप लोग नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कलर चैनलिंग होता है। आगे देखते हैं, हाँ, बर्निंग एंड डॉगिंग। तो इसमें क्या होता है, देखिए एक डॉग टूल्स है, एक बर्न टूल्स है और स्पॉन्ग टूल है, ठीक है। डॉग टूल्स क्या करते हैं इनके बारे में हमने पहले बता रखा है, फिर भी देख लेते हैं। जब यहाँ पे हमने इस कंटेंट को लिखा है तो कुछ सोच के लिखा होगा, देख लेते हैं एक एक चीज़ के बारे में हम लोग बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पहले देखेंगे कि जो burning and dodging can also extremely useful applying virtual makeup, ठीक है। वर्चुअल मेकअप जैसा है नहीं, लेकिन आप उसको ऐसा दिखाने की बात करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से बेसिकली वर्क करता है, ठीक है। और इस वर्क को तो हम लोग यहाँ पे देख रहे थे कि वर्चुअल मेकअप वाली जो बात थी वो हमने आपको जो है समझाने की कोशिश की कि आप जो है एक ब्यूटी प्लस से खींचे एक फ़ोटो एक जो है वहाँ से आपका आधार कार्ड से। तो ये दोनों चीज़ें होती हैं और इसी तरीके से जो है हम लोग इस टूल्स का यूज करते हैं। और इस टूल्स का यूज करने के बाद में जहाँ पे आपको जो है एक नया लुक देना होता है, एक अच्छा सा टचअप देना होता है, उस तरीके से उसको जो है हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि एक एग्जांपल और लेते हैं कि आप एक जो है ह्यूमन की पिक्स को जो है आप चेंज कर रहे हैं, तो इसमें आपको उसकी नाक को कैसा लुक देना है, उसके होंठ को, लिप्स को कैसा लुक देना है, आइज़ को कैसा लुक देना है, तो ये सारी चीज़ें, ये जो आपका बर्न टूल, स्पॉन्ग टूल और ये डस्ट टूल होता है, ठीक है, तो आप यहाँ से उसकी हेल्प से जो है आप काफ़ी अच्छा सा उसको रिस्पॉन्स दे सकते हैं और पिक्चर्स को रियल से काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करके काफ़ी ज़्यादा उसको सुंदर बना सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं जिनका हम लोग यूज़ करते हैं और उनको यूज़ करने के बाद में हम लोग इस टूल्स के थ्रू पे से जो है आप मान लीजिए पिक्चर्स को काफ़ी ज़्यादा ब्राइट करना है या काफ़ी ज़्यादा डार्क करना है या फिर ओरिजिनल मोड में रखना है, तो उसका यूज हम लोग यहाँ से कर सकते हैं। तो ये तो थे जो आपके तीन टूल्स। आगे देख लेते हैं हम लोग क्या करना है, ठीक है। अब जो लास्ट स्टेप इसमें बचता है, लगभग फाइनल स्टेप की तरफ हम लोग पढ़ रहे हैं, Paint Tools, ठीक है। पेन टूल क्या करता है कि पेन टूल में जो इससे पहले का वीडियो है उसमें भी हमने इसका जिक्र किया है, अगर आप लोग ध्यान से उस वीडियो को देखेंगे और सुनेंगे तो आपको Paint Tools के बारे में वहाँ से भी जानकारी मिल जाएगी। फिर भी चलिए दोबारा बता देते हैं, और इसमें कई सारी चीज़ें होती हैं। देखिए Paint Tools के बारे में आपको लिखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से कौन सा पेन काम करता है। फिर भी देख लेते हैं, Photoshop pen tools is a very powerful but it can be deceiving. You don't generally think of a pen as a tool as a create dot as on paper and automatically connects them to a specific way based on number of factors, ठीक है। Uh, you don't, because a pen cannot do that in reality, but that exactly what it does in Photoshop. कहने का मतलब क्या होता है कि अगर आपने uh, कभी भी काम किया तो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि जो है ये पेन के थ्रू जो है हम कैसे किसी भी पिक्चर्स को, वो भी फोटोशॉप जैसे सॉफ्टवेयर में इसका यूज़ करके पिक्चर को इन्हेंस करने की कोशिश की जा सकती है, ठीक है। तो एक्चुअल में ऐसा होता है और ये एक्चुअल में जो वर्क करता है वो किसी भी फोटो, किसी भी इमेज की जो आपकी वेक्टर्स होते हैं या डायगोनल्स होते हैं उसके लिए ये है, ये वर्क परफॉर्म करता है, ठीक है। तो इसको यूज़ करने के बाद में आप किसी भी चीज़, किसी भी फ़ोटो को एग्जैक्टली वो शेप और साइज दे सकते हैं। मान लीजिए आपको किसी फ़ोटो की शेप और साइज की बात करनी है तो उसमें आप मान लीजिए किसी चीज़ को 45 डिग्री रोटेट करना चाहते हैं या फिर 80 डिग्री रोटेट करना चाहते हैं, जिस तरीके से आपको करना है, जो भी तरीका आपको पसंद है उस तरीके से आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं होती। तो ये सारी जो हेल्प है वो आपको फोटोशॉप प्रोवाइड कराता है, ठीक है, और इसमें से वो भी पेन टूल, ठीक है, स्पेशली, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, इसमें देखते हैं कि while this may seem a little odd, it is a very powerful And useful method drawing to vector graphics. तो इसमें लिखा है कि इन सारी पेन्स का यूज़ करके जो है आप वेक्टर ग्राफिक्स को काफ़ी अच्छे से डिजाइन कर सकते हैं। The pen tool is actually a lot of tool in one. तो बहुत सारे जो आपको ये टूल्स प्रोवाइड कराए गए हैं, इस टूल में से ये क्या करता है कि ये वेक्टर टूल के लिए काफ़ी उन सब में से एक है, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। And we will be looking at how to use most of them when drawing, ठीक है। तो इसको किस तरीके से यूज करना है जब आप ड्राइंग कर रहे होते हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। आगे the basic operation of the pen tools involve clicking around the Photoshop canvas to make points appear. These points will be connected by lines and start to create a shape. कहने का मतलब क्या है, जब आप पेन टूल्स का यूज करते हैं फोटोशॉप के कैनवस पे, तो ये क्या करता है कि ये पॉइंट्स वगैरह बनाता है और पॉइंट से पॉइंट्स को कनेक्ट करता है, ठीक है। कनेक्ट करने के बाद में ये अपना जो है एक, जिस तरीके से आप कह सकते हैं कि सेलेक्ट कर लेते हैं किसी भी शेप और साइज को with the help of lines, तो ये बेसिकली वही वर्क करता है, ठीक है। तो ये हो गया। आगे हम लोग देखते हैं, if you hold down to shift key before creating a point. अगर मान लीजिए आपने किसी uh, भी इमेज को एडिट करने से पहले शिफ्ट की को होल्ड करके रखा हुआ है, तो it will ensure a line is extend from a perfect 45 degree angle. तो जो भी लाइन खींचेगी वो आपकी परफेक्ट 45 डिग्री के एंगल पे खींचेगी, ठीक है। This is a fine to drawing simple rough shapes. तो आप इससे क्या कर सकते हैं, इस तरीके से इसको यूज़ करके जो है काफ़ी अच्छा शेप और साइज दे सकते हैं। But if you want to curve and more unique shape we need to a little more work. मान लीजिए आप ये तो 45 डिग्री एक्यूरेट की बात है, आप इसके अलावा भी कुछ और करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, इसका जो कर्व करना चाहते हैं या कोई शेप और देना चाहते हैं तो आप इस पर आपको वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसी तरीके से उसको हम लोग होल्ड कर लेंगे, कैसे करेंगे ये देख लेते हैं। Start off by creating a point to your canvas with the pen tool, ठीक है। आप लोग क्या करेंगे कि जो उस पेन टूल को उठाएंगे और करें उसको जो है होल्ड करके रखेंगे। Hold down the drag and you will see a curve start to appear. अगर उसको आप होल्ड डाउन नीचे मतलब रोक के आप नीचे की तरफ करेंगे तो एक कर्व बनना चालू हो जाएगा। Holding down shift we will create perfect angle and help you make more even curve, ठीक है। और जैसे भी आप उस तरीके उसको जो है नीचे की तरफ डाउन करते जाएंगे तो क्या होगा कि आपका एक जो परफेक्ट कर्व बनता जाएगा। When you create a point in this fashion, इसका एक्चुअल में कहाँ पे फैशन में काफ़ी ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। You will see two lines flying out of from the point. अगर मान लीजिए आपने दो लाइंस को एक साथ एक पॉइंट से लेकर के चले हैं तो those lines each have balls at the end, तो दोनों एक एंड पे ख़त्म हो जाएंगी। If you will drag two balls effect on one side the curve on line should already be touching the curve and one shouldn't, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि इसमें जो एक लाइन कर्व को छुएगी और दूसरी नहीं। In this line the touching the curve is one of that you have effect on the next point you make. तो दूसरी क्या लाइन क्या होगी कि वो दूसरी जगह पे छुएगी जहाँ पे आप उसको देख पा रहे होंगे, ठीक है, जहाँ से मतलब वो स्टार्ट हुई होगी नेक्स्ट एंड पे। तो इस तरीके से ये काम करता है। You can alter it immediately holding down to option key while you are still to dragging you curve into a position. तो जिस तरीके से आप जब भी जहाँ पर भी आप इसको जो है होल्ड करेंगे या ड्रैग करेंगे तो उस तरीके से वो अपनी पोजीशन में आ जाएगी। If you want to alter it after you have finished making your curve, कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए आप उसको अल्टर करना चाहते हैं, ठीक है, मतलब तो आप क्या करेंगे, इसको फिनिश करने के, अपने कर्व को फिनिश करने के बाद में उस पर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म कर पाएंगे। तो इस तरीके से ये जो है पेन्स का यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग नीचे जो है इसको देख लीजिएगा, ठीक है। और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से इसको जो है डिजाइन किया गया है, ठीक है। You having trouble getting to pen tool to do what you want, ठीक है। इस तरीके से आप उस पेन टूल का यूज करके जो भी आप करना चाहें फाइनल कर सकते हैं। On that thing can help a grid, you can turn to grid in going to view menu and menu choosing grid from a so sub menu. कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए आप किसी पर्टिकुलर पेन टूल्स का यूज कर रहे हैं तो आप उस इमेज पे ग्रिड कर लीजिए। ग्रिडिंग फॉर्म में जाने के बाद में आप एक्यूरेटली जो आपका एंगल है, जिस भी एंगल से आप जो चीज़ को करना चाह रहे हैं वहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो था ग्रेडिंग का फार्मूला। और ये आपको मिलता कहाँ है, आपको मेनू में जाना, व्यू में जाना होगा, व्यू में मेनू जाना होगा और मेनू के ऑप्शंस को आप वहाँ से चूज करना होगा ग्रिड शो, और ग्रिड शो में सब मेनू में जाना होगा। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। This grid make a lot of easier to see what you are doing, snap to right point. Try using while drawing an easy shape like a heart. The grid makes those kind of shape much easier to draw. तो ये सारी चीज़ें जो है पेन टूल्स का यूज़ करके आप काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। तो ये तो था जो भी आपको फाइनल टच देना था, या जो भी कलरिंग करनी थी, जिस तरीके से आपको इमेज को एडिट करना था उस तरीके से आपने इमेज को एडिट कर लिया। अब क्या करेंगे, ये सारे वर्क होने के बाद में आप इमेज को सेव कर लेंगे या इमेज को सेव एज कर लेंगे। सेव और सेव एज करने के बाद में आप इमेज को प्रिंट कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये हमारा फाइनल जो है Photo Editing का था जो लेक्चर वो फिनिश हो गया, ठीक है। तो यहाँ से हम अपने वीडियो को एंड करते हैं। Thanks for watching. Like share कर दीजिए, और क्योंकि अब तो शेयर करना ज़्यादा बनता है क्योंकि फाइनल डेट शीट आ गई है, तो जो हमारे स्टूडेंट्स हैं O Level से रिलेटेड या जो भी हैं उन लोगों को इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो देखें और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करें, और सब्सक्राइब कर लीजिए जो भी हमारे नए स्टूडेंट्स हैं, और लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए बोलिए, क्योंकि अगर उन लोगों को जो है टाइमली कोर्स को तैयार करना है तो सब्सक्रिप्शन ज़रूरी है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, पेपर की तैयारी करिए, ठीक है। ओके, जय हिंद।